हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल Logical GK में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज का क्विज। भारत का वह कौन सा राज्य है जो कभी भी अंग्रेजों का गुलाम नहीं हुआ? A Haryana, B Goa, C Maharashtra, D Nagaland. आपका सही उत्तर है बी गोवा। आपका अगला प्रश्न है, किस पक्षी को प्रकृति का हेलीकॉप्टर कहा जाता है? ए कबूतर को, बी हमिंग बर्ड को, सी शुतुरमुर्ग को, डी मैना को। आपका सही उत्तर है बी हमिंग बर्ड को। आपका अगला प्रश्न है, मूर्ख दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए चार अप्रैल को, बी दो अप्रैल को, सी एक अप्रैल को, डी तीन अप्रैल को। आपका सही उत्तर है सी एक अप्रैल को। आपका अगला प्रश्न है, विश्व में काले रंग के हंस कहाँ पर जाते हैं? ए जापान में, बी चीन में, सी नेपाल में, डी ऑस्ट्रेलिया में। आपका सही उत्तर है डी ऑस्ट्रेलिया में। आपका अगला प्रश्न है, किस देश के प्रधानमंत्री ने अपनी ही बेटी के साथ शादी कर ली थी? ए चीन देश के, बी डोमिनिका देश के, सी जापान देश के, डी घाना देश के। आपका सही उत्तर है बी डोमिनिका देश के। आपका अगला प्रश्न है, गूगल की स्थापना कब हुई थी? ए तीन सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में, बी चार सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में, सी पाँच सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में, डी छह सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में। आपका सही उत्तर है बी चार सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में। आपका अगला प्रश्न है, किस देश में कैदियों का जेल से भागना अपराध नहीं माना जाता है? ए जर्मनी में, बी चीन में, सी नेपाल में, डी ऑस्ट्रेलिया में। आपका सही उत्तर है ए जर्मनी में। आपका अगला प्रश्न है, कौन सा पक्षी अपना अंडा दूसरे के घोंसले में जाकर देती है? ए तोता, बी कबूतर, सी कोयल, डी शुतुरमुर्ग। आपका सही उत्तर है सी कोयल। आपका अगला प्रश्न है, आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? ए महात्मा गांधी को, बी सुभाष चंद्र बोस को, सी सरदार वल्लभ भाई पटेल को, डी लाला लाजपत राय को।
आपका सही उत्तर है सी सरदार वल्लभ भाई पटेल को। आपका अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे सुंदर पक्षी कौन सा है? ए पिट्टा चिड़िया, बी गोल्डन फेजेंट, सी कोयल, डी कबूतर। आपका सही उत्तर है बी गोल्डन फेजेंट। आपका अगला प्रश्न है, भारत के संविधान को बनने में कितने दिन का समय लगा था? ए चार साल ग्यारह महीने अठारह दिन, बी तीन साल ग्यारह महीने अठारह दिन, सी दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन, डी एक साल ग्यारह महीने अठारह दिन। आपका सही उत्तर है सी दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन। आपका अगला प्रश्न है, शांति पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? ए महात्मा गांधी को, बी लाला लाजपत राय को, सी लाल बहादुर शास्त्री को, डी सुभाष चंद्र बोस को। आपका सही उत्तर है सी लाल बहादुर शास्त्री को। आपका अगला प्रश्न है, किस देश के लोग भारत में नहीं घूम सकते हैं? ए सऊदी अरब के, बी चीन के, सी उत्तर कोरिया के, डी दक्षिण कोरिया के। आपका सही उत्तर है सी उत्तर कोरिया के लोग। आपका अगला प्रश्न है, तानसेन का वास्तविक नाम क्या था? A Ramtanu Pandey, B Atul Pandey, C Ram Avtar Pandey, D Dhanush Pandey. आपका सही उत्तर है ए रामतनु पांडे। आपका अगला प्रश्न है, टस से मज ना होना मुहावरे का अर्थ क्या है? ए विचलित हो जाना, बी एक जगह पर खड़े रहना, सी विचलित ना होना, डी डटे रहना। आपका सही उत्तर है सी विचलित ना होना। आपका अगला प्रश्न है, सतयुग में मनुष्य की उम्र कितनी हुआ करती थी? ए एक हजार वर्ष, बी एक करोड़ वर्ष, सी एक लाख वर्ष, डी दो लाख वर्ष। आपका सही उत्तर है सी एक लाख वर्ष। हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।